Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go.
हाय एवरीवन, तो अभी हम डिस्कस करेंगे अपना GATE में chapter wise marks distribution for the organic chemistry, right. तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमारे जो चैप्टर्स लिस्टेड हैं उसमें मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि उन चैप्टर्स का जिनकी weightage सबसे ज़्यादा है, ठीक है। बिफोर प्रोसीडिंग टू डैट अगर हम देखें तो हमारा GATE का पेपर रहता है अराउंड हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है। उन हंड्रेड मार्क्स में से अगर हम एप्टीट्यूड वाला पोर्शन निकाल देते हैं तो हमारे पास रहता है अराउंड एटी फाइव मार्क्स का। अब उस 85 मार्क्स में से आप देख सकते हो कि टोटल एवरेज Organic कितने की पूछी जा रही है, अराउंड 28.5। एवरेज हमने लिया लास्ट टेन ईयर्स के पेपर्स का, ठीक है। अब उसमें 28.5, तो ये अप्रॉक्सीमेटली बन जाता है अराउंड 33% ऑफ द टोटल chemistry पार्ट, जो अपना वन थर्ड है, ठीक है। तो organic is important, you know, आप देख सकते हो कि अराउंड वन थर्ड तो वही पूछी जा रही है। अब उसमें आप देख सकते हो हमारे जो चैप्टर्स, उसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं। एक तो आप रिएक्शन मैकेनिज्म को टिक कर लो, ठीक है, एक आप रिएजेंट्स को, एक आप पेरिसाइक्लिक को, एक आप Organic स्पेक्ट्रो को। अब इसमें आप देखो रिएक्शन मैकेनिज्म वाला पार्ट, उसमें से अराउंड 10.7, तो अराउंड 11 मार्क्स का तो फ्रॉम रिएक्शन मैकेनिज्म ही है, राइट। वो तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, आप कोई भी पेपर का analysis कर लो आपको रिएक्शन मैकेनिज्म तो मिल, मिलेगा ही ऑन द टॉप। उसके बाद आपके पास रिएजेंट्स है, रिएजेंट्स में से आप देख सकते हो अराउंड 3 मार्क्स का आपका एवरेज पूछा जा रहा है। देन आपके दो अलग से चैप्टर्स हैं, they are pericyclic and organic spectro. Pericyclic में से अराउंड 3 मार्क्स का और स्पेक्ट्रो में से अराउंड 4 मार्क्स का, ठीक है। तो रिएक्शन मैकेनिज्म की अगर हम बात करें, उसमें आप देखो कि किसी साल जैसे 2021 की बात करते हैं अभी रिसेंट में ही, 16 मार्क्स का फ्रॉम रिएक्शन मैकेनिज्म ही अलोन, राइट। तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, आपकी ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा Organic इसी से आएगी, राइट। उसके बाद अब हम बात करते हैं फॉर द रिएजेंट्स। तो रिएजेंट्स में से जैसे आप देख सकते हो 2017 में 6 मार्क्स का पूछा गया था, ठीक है। 2019 में 5 मार्क्स का पूछा गया, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। And then if we talk about pericyclic, तो पेरिसाइक्लिक की ना आप देख सकते हो जो weightage है वो इंक्रीज हुई है लास्ट ईयर में अराउंड 4 मार्क्स का from pericyclic. Pericyclic is important, right. And then we talk about the organic spectro. अब स्पेक्ट्रो की एवरेज इतनी ज़्यादा इसलिए है बिकॉज इनिशियल ईयर्स में स्पेक्ट्रो में से ज़्यादा मार्क्स का पूछा गया था। आप देख सकते हैं यहाँ पे 9 मार्क्स का from organic spectro only, but अगर अब अभी की बात करते हैं तो अभी की बात में भी ठीक है, लाइक 2020 में 5 मार्क्स का था, अब एवरेज अराउंड 2 से 3 या मैक्सिमम 4 मार्क्स का पूछा जाएगा, ठीक है, फ्रॉम द Organic स्पेक्ट्रो। तो जो बाकी चैप्टर्स हैं, जैसे आप देखो यहाँ पे बाकी चैप्टर्स में अपना जीओसी एरोमेटिसिटी है, स्टीरियो एंड रिएक्शन इंटरमीडिएट्स, अब ये बेसिक चैप्टर्स हैं। अब इनमें अगर हम नॉर्मली ट्रेंड देखें ना एग्जाम्स में, तो weightage कम हो रही है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये इस पर्सपेक्टिव में है कि ये तीन करे बिना आप रिएक्शन मैकेनिज्म को समझ नहीं सकते। इसीलिए तो हम बोलते हैं ना Organic में chapters they are linked together, ये वाले चैप्टर्स तो लिंक्ड होते हैं, इनको करे बिना आप रिएक्शन मैकेनिज्म नहीं अंडरस्टैंड कर सकते। बट जब आप प्रिपरेशन करोगे तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि ये आप पढ़ रहे हो for better understanding of reaction mechanism, ताकि आपके रिएक्शन मैकेनिज्म के क्वेश्चन सॉल्व हो, राइट। तो आपका फोकस इसी पे रहेगा, these will be for the understanding of that chapter, ठीक है। अब एक वर्ड ऑफ क्वेश्चन मैं एक और बता देता हूँ आपको। देखो ये वाले दो हैं ना जो specifically mechanism and name reaction. अब Organic में हमेशा हम लोगों को दिक्कत आती है टू क्लासीफाई कौन सा मैकेनिज्म का है, कौन सा नेम रिएक्शन का है, ठीक है। तो इसीलिए आप देख सकते हो कि नेम रिएक्शन में से हमने कम लिया है बट मैकेनिज्म में ज़्यादा लिया है, because they were more suited for the mechanism part, ठीक है। But both are like equally important. Name reactions वाला पार्ट भी मैकेनिज्म में आ ही जाता है, ठीक है। एंड then अलग से चैप्टर्स, अब रीएजेंट्स वाला तो आपका अलग सा रहता है, ठीक है। आपको याद करने कौन सा आपके रिड्यूसिंग एजेंट्स है, कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट आपका क्या ट्रांसफॉर्मेशन करेगा, तो वो चीज़ रहती है। तो ये वाला भी काफ़ी अच्छा रहता है because इसका बाकियों के साथ इतना ज़्यादा लिंक नहीं होता, ऑल्दो लिंक तो रहेगा ही, ठीक है, बट इतना ज़्यादा लिंक नहीं रहेगा। तो ये वाला <coughs> इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो पेरीसाइक्लिक एंड Organic स्पेक्ट्रम है ना, ये थोड़े अलग से हो जाते हैं, और ये जो स्टूडेंट्स थोड़े वीक है ना Organic में, उनके लिए तो ये डेफिनेट है, right. Both are very important for those, right. अब इसमें अगर हम टोटल एडअप करें ना मार्क्स, तो देखो अगर हम इसमें ग्यारह मार्क्स हैं, ठीक है, इसमें अराउंड तीन है, इसमें अराउंड तीन है एंड इसमें अराउंड चार हैं। So if we add up तो यहाँ पे अराउंड ट्वेंटी वन मार्क्स का, देखो ट्वेंटी वन मार्क्स का फ्रॉम ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव आपके ये अगर आप चार चैप्टर्स अच्छे से कवर अप करते हो तो आपका ऑलमोस्ट Organic गेट्स फिनिश्ड, ठीक है। अब जो हेट्रो एंड बायोमोलिक्यूल्स है ना, उसमें से आप देख सकते हो कि मैक्सिमम एक क्वेश्चन आएगा या दो आएँगे, मैक्स एट मैक्स दो आएँगे हेट्रो एंड बायोमोलिक्यूल्स में से, ये यूजुअल ट्रेंड रहा है, ठीक है। कई जगह आप देख सकते हो ज़्यादा पूछा गया है, बट नॉर्मली आप एवरेज देखो कि अराउंड वन टू टू मार्क्स का ही आपसे पूछा जाता है एवरेज, राइट। तो इसकी समरी क्या रही, दैट आपके जो टॉप फोर चैप्टर्स हैं रिएक्शन मैकेनिज्म, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आपको जीओसी वाला पार्ट, स्टीरियो वाला पार्ट, बिकॉज स्टूडेंट स्टीरियो वो नॉर्मली पूछ ही लेते हैं, एज इट इज स्टीरियो से क्वेश्चन नहीं आता आजकल, आपको प्रोडक्ट की स्टीरियो केमिस्ट्री पूछी जाएगी, ठीक है। तो स्टीरियो केमिस्ट्री की अंडरस्टैंडिंग होनी इंपॉर्टेंट है, और इसी में आ रहा है, तो ये तो आपको करना ही है।
बट ये सब आपको करने हैं keeping in focus the reaction mechanism. Reagents वाला हो गया, स्पेक्ट्रो वाला हो गया और पेरिसाइक्लिक हो गया, ठीक है। अब इसमें हम डिस्कस करें ना जो फोटो chemistry वाला था, अब फोटो chemistry नॉर्मली हम दोनों इकट्ठे पढ़ते हैं, ठीक है, बट फोटो chemistry में से अराउंड एवरेज एक मार्क का पूछा जा रहा है, तो आप अकेला पेरिसाइक्लिक पे फोकस कर सकते हैं, फोटो chemistry स्किप कर सकते हैं, you are allowed to do that, right. तो इसी के साथ अपना analysis ख़त्म होता है। आई होप आपको पता लगा होगा। So I will meet you the next time. So till then guys, happy learning and keep studying.